बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज बना रहे हैं हम कीमा मटर आलू। मैंने लिया है वन के जी बीफ का कीमा मोटा मोटा और तकरीबन टू टेबल स्पून के करीब अदरक लहसुन का पेस्ट, तीन साब प्याज दरमियानी साइज़ की, तीन टमाटर, हरा धनिया और वन के जी आलू हैं जो मैंने कट कर लिए हैं छोटे पीसेस में और वन के जी ही मटर। अभी एक बर्तन में मैंने कीमा डाल दिया है। अभी इसमें पानी, कीमा हम कच्चा चढ़ाएँगे। अब इसमें तकरीबन मैंने हाफ़ लीटर के करीब पानी ऐड किया है क्योंकि कीमे में पानी की ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती है, जल्दी गल जाता है। प्याज मैंने कट कर ली थी और ये प्याज भी मैंने कीमे में ऐड कर दिए और ये अदरक लहसुन का पेस्ट, ये टमाटर भी कट किए थे, ये भी डाल दिए इसमें। अब ये वन वन एंड हाफ़ में डालूँगी इसमें नमक और one and half table spoon इसमें मैंने नमक ऐड किया है। अब ये one and half table spoon मैंने पिसी हुई लाल मिर्च ऐड की है और ये हाफ़ टेबल स्पून मैंने इसमें हल्दी ऐड की है और हाफ़ टेबल स्पून इसमें मैंने पिसा हुआ धनिया ऐड किया है। अब इसे तकरीबन मैं हल्की दरमियानी आंच पे तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट पकने दूँगी ताकि कीमा हमारा अच्छे से गल जाए और ये टमाटर, प्याज ये सब अच्छी तरह से गल जाएँ। तकरीबन मुझे 20 से 25 मिनट हो चुके थे। अब ये देखें इस तरह से अच्छे से गल चुका है, टमाटर भी हमारे गल चुके हैं, प्याज भी अच्छे से सब मिक्स हो चुका है, पानी भी खुश्क हो चुका है इसका। ये देखें ऑयल ऊपर आ गया है। अब इसे हम थोड़ा सा और भूनेंगे। फिर इसमें जो हमने मटर और आलू रखे हैं, आलू काट के मैंने छोटे छोटे पीस करके रखे हैं, वो इसमें ऐड करेंगे। इसे अच्छी तरह से चलाएँगे, फिर तकरीबन इसे 20 मिनट और पकाएँगे क्योंकि हमारे मटर और आलू भी इसी में ही गलेंगे। ये देखें 20 मिनट हो चुके हैं, तकरीबन आलू हमारे और मटर हाफ टन हो चुके हैं। ये देखें देखें आलू हमारे तकरीबन गल चुके हैं और मटर भी। बाकी ये थोड़े बहुत रह गए, ये हम इसे भूनने के बाद थोड़ा पानी ऐड करेंगे, उसमें गलाएँगे क्योंकि मुझे सालन में ग्रेवी चाहिए इसलिए। अभी इसमें मैंने गरम मसाले का हाफ़ टेबल स्पून ऐड किया है क्योंकि इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है, सालन में टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है।
इसमें मैंने डेढ़ गिलास पानी ऐड किया है, क्योंकि मुझे थोड़ी ग्रेवी चाहिए सालन में और ग्रेवी अच्छी भी लगती है, इसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। अभी इसे तकरीबन मैं दस मिनट और पकाऊंगी। बिल्कुल स्लो गैस पे इसे दस मिनट के लिए मैं और छोड़ दूंगी ताकि हमारे आलू और मटर अच्छे से गल जाएं। ये देखें हमारा सालन रेडी है। मुझे दस मिनट हो चुके थे इसे पकाते हुए और माशाल्लाह सालन में बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है। जो मैंने गरम मसाला ऐड किया था उसकी बहुत ही प्यारी खुशबू आती है सालन में और टेस्ट भी बहुत अच्छा होता है। इसे आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।